हेलो फ्रेंड्स नमस्कार आज इस वीडियो के अंदर मैं सभी उत्तर प्रदेश के प्राइवेट अईरुवेदिक मेडिकल कॉलेज का फीस इस्ट्रक्चर ओफिसियल बताऊंगा जो ओफिसियल फीस इस्ट्रक्चर है किसी से भी आप बात करते हैं कोई कितने भी बताता है क ये NCISM के द्वारा निर्धारित फीस है मतलब आयूस मंत्राले के द्वारा निर्धारित फीस है इतने फीस है ये ट्यूशन फीस है तो सबसे पहले हम बात करते हैं और एक बात और मैं आपको सभी को बता देता हूं यदि आप कांसलिंग करा रहे हैं कांसलिंग से रिलेट नम्मर है मैं किस कॉलेज को फिलिंग पहले नम्मर पर रखूँ या किसी अधर इस्टेट से आप बिलॉंग करते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आप हमसे हमारा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक है बाकी चैनल पर मेला मोबाइल नम्मर बहुट सप नम्मर भी है आप हमसे बहुट सप पर सीधे बात कर सकते हों तो बात करते हैं गुरु गोरचनात गोरखपुरवाले की जी जी आई मैस की दो लाग पैसट जार आठ सो रुपर फीस है और सीट अपना देखते चलिए सीट भी यहां लिखा हुआ सम्मेगोसेया गाजीपुर तील लाग रुपए पर यह फीस है बेवेक कॉलेज और फार्मेश बेवेक कॉलेज और आयरुवेदा मेडिकल कॉलेज है यह बी दो लाग पचास अजार स्री राम कॉलेज मेरट वाला यह दो लाग चारजाद छैसों यह इहां दिखा रहा है अब इस बार जो फीस कितनी लेगा यह जब आप कॉलेज को जब चोईस फिलिंग करोगे तब फिर दबारा से फीस थोड़ा बहुत चेंजेशन होता है आया एम्टी मेरट दो लाग उन्तालीस जाद दोसौ रुपए धनवंतरी वरेली दो लाग बावन हजार दोसौ रुपए एपक्स कॉलेज मिर्जापूर दो लाग तीस जार च्छेस रुपए एंक्राइट्स लखनव दो लाग त्रेपन हजार नौसौ रुपए बाबु तो थोड़ा फीस में कंसिशन हो जाएगा बाकी आप हमारे बॉट्सब नंबर पर हमसे संपर्ख कर लेना साइय अर्विदा मेडिकल कॉलेज सरसौल अलिगड़ दो लाग सत्तावन हजार आठ सो रुपए डबलू टी एम अम्रोहा दो लाग एक्क्यावन हजार सो ओपन में आए मतलब चोईस फिलिंग का ओप्शन में आए यहां नहीं है कि बिदावट परमिसन वाला भी कॉलेज लेने नहीं दू नायर्वेदा मेडिकल कॉलेज 2,4600 रुपए जीवक चंदॉली 2,6600 रुपए प्रभुद्ध मेरट 2,6600 रुपए चरक मेरट 2,4600 स्केस मतलब 2,69,800 रुपए अब तो इस स्केस MBBS भी करा रहा है इस वर्स से ही बाबाब श्वनात आजमगड 2,4600 रुपए द्रोड़ाचार सहारनपो 2,4600 रुपए एमडी आगरा 2,48,900 रुपए इस कॉलेज में भी एड़िसन लेना चाहते हैं तो कॉंटेक्ट कर लेना या भी फीज थोड़ा बहुत कंसेसन हो जाई है इस्टिटीट ओफ आयूसो मेडिकल साइंस यह आपका लखनुग है अई एमस मोहलाल गंजवाला है 2,58,200 रुपए जीवन जोती अलिगड 2,44,200 रुपए इशान ग्रेटन रुड़ा 2,45,400 रुपए भारत अयरुवेदिक मजफर नगर 2,25,000 रुपए इस वार मेजर एश्टिटी सिंग यूनिवर्सिटी बन चुकी है इस वार का जो बैच होगा वो इसकी खुद की यूनिवर्सिटी से कनेक्ट होगा कोई इशू नहीं बढ़िया है दोलाक 69,600 रुपए रोहिल खंड दोलाक 4,600 रुपए आईटी एम दोलाक 4,600 रुपए आरके कॉलेज ये आजमगडका है दोलाक 3,800 रुपए आमरपाली उन्ना दोलाक 4,600 रुपए दिपजोती गाजी अवाद डीजी एमसी दोलाक 6,600 रुपए बाबू आयरुवेद मेडिकल कॉलेज मवू दोलाक 48,000 रुपए दोलाक 59,600 रुपए बुलंद सहर में है आरवी आगरा 2,24,400 रुपए कलावती 2,35,700 रुपए अलिगड़ी उन्नी 2,60,000 रुपए सिवालिक अलिगड़ी उन्नानी में भी थोड़ा बहुत फीस कंसेशन हो जाती है काफी कॉलेज़ों में कंसेशन हो जाती है आपको कौन सा कॉलेज़ चाहिए तो हमारे वाटसब पर बताएं कांसलिंग से रेलिटेट जानकारी भी दे देंगे और जिस कॉलेज में फीस आपके एकोर्डंग थोड़ा बहुत कंसेशन मेरे एकोर्डंग मेरे साफ से थोड़ा बहुत कंसेशन हो जाएगा तो हम पूरी कोसिस करेंगे कंसेशन कराने की कि ocus bakili aski ora या आपका 12 advocacy में है सिवालक का है knocking दो संजीवनी आयर्वेदे मेडिकल कोलेज अम्रोह इसमें भी फीज कंसेशन कर जग करा दी जाएगी बाबु दद्दु सिंग फरकवाद 2,299 रुपए प्रकास इंस्टिटीट 2,605 रुपए रामा आयर्वेदिक मेडिकल कोलेज गांपूर 2,4600 रुपए मुरादाबाद 2,4600 रुपए गंगा सील आयर्वेदिक मेडिकल कोलेज यह आपका है अम बरेली में गंगा सील 2,705 रुपए इसमें भी थोड़ा बहुत फीज कंसेशन हो जाएगा क्रित का आयर्वेदिक मेडिकल कोलेज 2,4600 रुपए लेकिन इस वार इस कॉलेज की फीज आएगी लवग ठाई लग की सम्तिंग बाब यूगरा सिंग फत्याबाद मदरब यह फरकबाद वाला कॉलेज है दो लाग 28,800 रुपए भगवंत आयर्वेदा कोलेज मुझफर नगर यह 2,4600 रुपए है और यह गोईल आयर्वेदिक मेडिकल कोलेज लखनु का है प्रिक इसकी फीज 2,4600 रुपए है बिमला फैमली आयर्वेदिक मेडिकल कोलेज कानपुर इस कोलेज की फीज 2,4600 रुपए है प्रिक्रिया धीन लिखा हुआ है लेकिन हाँ इसका फीज में जो पता है 2,4600 रुपए ही है इस कोलेज में यह आप एडविस लेना चाहते है तो एक अफिजियल यह फीज है अब आपको कौन सा कॉलेज चाहिए एक बार मुझे कमेंट करके बताएं जरूर उसे आपके लिए बैतर से बैतर हम कॉलेज बता पाए हैं सब कोलेज का यह ओफिजियल फीज है वीडियो के असला का कमेंट करके जरूर रहता है